है गरम पानी उपर है ठंडा पानी नीचे है वो वाइट है मदब जैसा पानी कलर है वैसा था क्या यह पूरा जार जो है वो पूरा लाल हो जाएगा कि नहीं होगा कभी कैसे हो जाएगा कैसे हो जाएगा जब तापमान दोनों का क्या हो जाएगा मराबर और यह हो पाएगा क कभी नहीं हो पाएगा और जो सब सारा पानी कैसा हो जाएगा कौन से तापमान में आ जाएगा इस सारा पानी रूम के तापमान में जो हमारा भी रूम है जिस पे है ना तब ये पूरा पानी क्या हो जाएगा एक कलर हो जाएगा अरे होगा की नहीं होगा होगा very good very good थोड़े दर बाद हो जाएगा तो हम इसको side रखने जब हो जाएगा तो उपर से आपको दिखा देंगे ठीक है चलिए चलिए एक बोटल है काच का आईए भी और मज़ेदार चीजे समझते हैं सक्कर रखने वाला धर में होगा क्या पता सक्कर रखने वाला ही है ममीरों सक्कर रखते हैं नमक रखते हैं है हाँ हाँ very good देखिए सिब सिब एक काच की बोटल एक जार और एक हमारे पास है यह बलून इससे हम अभी कुछ चीजे समझेंगे ठीक है जी कुछ चीजे समझने से पहले हैं मैं आप से छोड़ा सा चर्चा कर लेता हूं आप आजाए यह बलून आपके पास है इस बलून को आपको फुलाना है लेकिन आपको अपने माउच का यूज नहीं करना है ठीक है भाई साब आपको हम दे रहे हैं क्या क्या दे र आपके रिक्वेस्ट पर हम आपको पानी भी दे रहे हैं क्या दे रहे हैं पानी तीन चीजे आपके पास हैं एक आपके पास खाली बॉटल है एक आपके पास जार है और आपने रिक्वेस्ट कर लिया कि पानी भी दे दो सा तो हम आपको क्या दे रहे हैं अब आप कि कैसे ये बलून फुलेगा माउट से आपको नहीं फुलाना है सोच के बताईए और आप सभी सोचिए जिसको आंसर मिलेगा तो मुझे आके यहां पर बताएगा इस बलून को फुलाना है अगर हम आपको ऐसी बोलते बलून को फुलाने तो किससे बुलाते आप माउट से अ एक सिध्धान था जिसमें हम अभी चर्चा करेंगे सोचिए उसमा से वेरी गुड कैसे फूल इदर आईए करके दिखाओ पानी चाहिए आपको येलो पानी येलो पानी बनुद देगा भाई साब आपको सूझनी रहा कुछ शीच सूझना की कैसे फुला पाएंगे आपको आ ओंध से किर सकते ठीके ठीके वरिगूड़ भाई साब पानी से बलून को फुलाने वाले हैं कि क्क पानी से फूल हुं हुं मैं ई writers का कि गे यह कैसे फूल साइगा इस में इसके अंदर तो स्मसे फूल शाएगा थे फूल मैंत धूले गा उस्मा तो आपके गैस के अंदर उससे फूल जाएगा संसे इसको वहां लेचले दूप में धूप से फूलेगा दूप महां बाहर तो उसमा है क्यों कैसे फूलेगा यह है आप सोच रहे हैं थोड़ा और सचिन सोचिए कि कैसे फूलेगा थोड़ा बताईए इधर देखिए यह जी आपको तु और किसी को अगर सूज रहा है कि कैसे यह बलून जो है वह फूल सकता है तो आप यहां पर आके बता सकते हैं